दोस्तों अभी voxi token voxel coin की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ऑलमोस्ट 1.4 यूएसडीटी चल रही है। अच्छा खासा रिट्रेसमेंट इसकी प्राइस में लगातार हमें देखने को मिल रहा है, अच्छा खासा डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो इसकी प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे किन एरियाज पर इसकी प्राइस आने वाले दिनों में जा सकती है। दूसरा, अगर आपको इसका अभी हाल ही में इसकी बिनांस पर लिस्टिंग हुई ट्वेंटी सेंट पर, तो यहाँ पर अगर आपके पास प्रीवियसली आपने आपको एयर ड्रॉप मिला और आपने इसको होल्ड किए हुए हैं तो अभी भी आपको एक अच्छा खासा मुनाफा यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। और लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से जिन लोगों ने होल्ड किया है उनके लिए नेक्स्ट टारगेट्स क्या हो सकते हैं, किन एरियाज पर इसकी प्राइस जा सकती है। दूसरा, बहुत लोगों ने इसको यहाँ पर फोर यू डी टी फाइव या थ्री वाले एरिया पर या टू वाले एरिया पर बाई किया है, तो उनका यहाँ पर थोड़ा सा पोर्टफोलियो जो है वो रेड जोन के अंदर देखने को मिल रहा होगा। तो आ, कितने टाइम में या फिर कब तक इसकी प्राइस आने वाले दिनों में टू फोर या फिर अपना ऑल टाइम हाई टच करते हुए दिखेगी। दूसरा, अभी अगर आप एंट्री इसमें लेने का सोच रहे हैं तो कौन से एरियाज आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं as a long term short term के पर्सपेक्टिव से या फिर एज अ ट्रेडर के पर्सपेक्टिव से, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का Ethereum as a sign up bonus और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी यहाँ पर इथेरियम अर्न कर सकते हो। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में, यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। अभी इसकी प्राइस 1.4 यूएसडीटी चल रही है। अगर फोर आवर के चार्ट में थोड़ा सा देखें तो लगातार हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिला था, 1.12 वाला एरिया यहाँ पर टच किया था और वहाँ से मूवमेंट एक क्विक मूवमेंट की अगर बात करें तो 1.7 वाले एरिया तक इसने ट्राई किया था, 1.6 1.7 वाले एरिया तक एक अच्छा खासा 30 टू 40 परसेंट का क्विक बाउंस देखने को मिला था। आ, और एज अ ट्रेडर आप लोग यहाँ पर एंट्री लेके प्रॉफिट ले सकते थे। वो बहुत लोग यहाँ पर अगर आप चार्ट्स वगैरह फॉलो कर रहे हो या फिर एज अ ट्रेडर, देखिए पर्सपेक्टिव आपको क्लियर होना चाहिए कि आप मार्केट में किस पर्सपेक्टिव से। मैं हर बार ये चीज़ें आपको बताता हूँ कि आपका पर्सपेक्टिव क्लियर होना चाहिए कि आप एज अ ट्रेडर मार्केट में है या लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव वालों को यहाँ पर ज़्यादा कोई छोटे मोटे पंप डंप से फ़र्क नहीं पड़ता, एक अच्छा डंप हो वो उनके लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी रहती है। ये चीज़ आपको प्रॉपर पता होगा। और बहुत सारे लोग यहाँ पर मार्केट में नए आए हैं तो वहाँ वो लोग ऊपर की तरफ, बहुत लोग ऊपर की तरफ उलझ जाते हैं, कोई सा कॉइन बढ़ता है तो बढ़ते कॉइन में वो ऊपर की तरफ एंट्री ले लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगर आप नए हैं तो आपको प्रॉपर लर्निंग करनी है, चीज़ें समझनी है और उसके बाद यहाँ पर थोड़े थोड़े अमाउंट के साथ यहाँ पर मार्केट में आना है और अच्छे से मतलब यहाँ पूरी चीज़ें पूरी चीज़ों का ध्यान रखते हुए आपको बाय वगैरह करना है। तो अब हम यहाँ पर डेली क्लोजिंग की बात करें तो यहाँ पर ट्वेंटी सेंट पर इसकी लिस्टिंग हुई थी और सेवन यूएसडीटी वाले एरिया टच किया था और वहाँ से एक स्टेबिलिटी इसने फॉलो की थी ऑलमोस्ट थ्री यूएसडीटी के अराउंड में, और फिर वापस से हमने मार्केट में डंप देखा और मार्केट को फॉलो करते हुए एक अच्छा खासा डंप इसके प्राइस में देखने को मिल रहा। तो यहाँ पर अगर एक सपोर्ट एरिया की बात करें तो यहाँ पर एक 1.5 यूएसडीटी वाला जो एरिया है ये इसको सपोर्ट एरिया है, नाइन डे का मूविंग एवरेज है 1.5 यूएसडीटी, और इस एरिया से नीचे यहाँ पर इसने क्लोजिंग की है। आज की जो क्लोजिंग है अगर यहाँ पर देखें तो इस एरिया के अराउंड में की 1.46, 1.47 के अराउंड में इसने क्लोजिंग की है। तो ये वाला एरिया इसको प्रीवियसली सपोर्ट था, नाइन डे का मूविंग एवरेज, और वो अब इसके लिए रेजिस्टेंस बन गया है। हालांकि कोई खास रेजिस्टेंस नहीं है, लेकिन आज की जो क्लोजिंग है वो 1.5 के ऊपर होती है, 1.55 या 1.5 के अराउंड में, तो वो वाला एरिया वो सपोर्ट मेंटेन करेगा, नहीं तो फिर इससे नीचे 1.3 वाले एरिया तक इसकी प्राइस जा सकती है। 1.3 इसको सपोर्ट एरिया देखने को मिल रहा है। प्रीवियसली इसने 1.1 यूएसडीटी से लेके 1.1 वाला एरिया सपोर्ट एरिया होल्ड किया था, वहाँ से बाउंस बैक हमें देखने को मिला था। तो यहाँ 1.4 इसकी प्राइस अभी चल रही है और यहाँ से अगर नीचे की तरफ प्राइस आती है तो 1.3 वाला एरिया होल्ड करेगा। नाइन डे का मूविंग एवरेज 1.5 है, वो वाला एरिया ये एज अ सपोर्ट अभी होल्ड किए हुआ था, वो वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस है। इसके बाद ऊपर की तरफ अगर हम देखें तो 1.87 जो है 20 डे का मूविंग एवरेज है और वो वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा ऊपर की तरफ। और अगर आप एंट्री लेने की सोच रहे हैं तो हम यहाँ पर अगर देखें तो लगातार रिट्रेसमेंट है, आपने देखा होगा 1.61 से लेकर रिट्रेसमेंट नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है। तो ये वाला एरिया एक अच्छा खासा एक्युमुलेशन जोन है। 1.4 वाला एरिया, 1.45 वाला एरिया, 1.45 से अगर नीचे आता है तो एक अच्छी एंट्री आपके लिए यहाँ पर हो सकती है। तो जो लोग एंट्री लेने का सोच रहे हैं वो इस एरिया पर एंट्री ले, और ओवरऑल आपको पूरा पूरा अमाउंट नहीं झोंक देना कि आप हंड्रेड यूएसडीटी से एंट्री ले रहे हैं या फिर एक हंड्रेड वन थाउजेंड I N R से या टू थाउजेंड I N R से या फिर टेन थाउजेंड I N R से एंट्री ले रहे हैं, तो ओवरऑल अमाउंट झोंक दिया। आपको fifty percent, fifty to sixty percent अभी लगाना है। और अगर थोड़ा सा और रिट्रेसमेंट देखने को मिलता है, बीटीसी थोड़ा सा और नीचे अपने थर्टी सिक्स थाउजेंड वाले एरिया या उससे नीचे टेस्ट करता है तो इसकी प्राइस भी आपको 1.3 वाले एरिया तक देखने को मिल सकती है। तो वहाँ पर एक और एंट्री ले, ऑलमोस्ट टेन परसेंट का एक डंप आपको देखने को मिल जाएगा वहाँ तक। तो वन पॉइंट फोर फाइव अभी एक एंट्री हो जाएगी और 1.35 के नीचे आपकी एक और एंट्री यहाँ पर हो जाएगी। उसके बाद क्विक टारगेट की अगर मैं बात करूँ एज अ ट्रेडर तो आप 1.85 वाला जो इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया है वहाँ तक आपको ऑलमोस्ट 25 टू 30 परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिलेगा और उस एरिया तक आप एग्जिट हो सकते हैं एज अ ट्रेडर। और शॉर्ट टर्म की मैं बात करूँ तो 1.87 जो वो सपोर्ट होल्ड करता है अगर, तो ऊपर का एरिया जो है टू पॉइंट थ्री एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट एरिया है, वहाँ इसको रिजेक्शन देखने को मिलेगा वहाँ पर एक रेजिस्टेंस एरिया 2.3 और वहाँ से ऊपर क्लोजिंग करता है डेली तो वो वाला एरिया सपोर्ट होल्ड करेगा। 2.3 के बाद 2.75 वाला एरिया 2.75 वाला जो एरिया है वो वाला एरिया ये सपोर्ट होल्ड करेगा, वो वाला एरिया इसको एक रेजिस्टेंस एरिया है 2.75 वाला ये वाला एरिया, ये वाला एरिया रेजिस्टेंस और सपोर्ट एरिया है। और 2.75 के बाद 3.5 और उसके बाद 4.3, 4.4 ये वाला एरिया 4.3 से लेके 4.4 वाला एरिया जो प्रीवियस इसका हाई गया था वहाँ से इसको रिजेक्शन मिला था, तो हाई नहीं उसके बाद जो ट्राई किया था इसने दो तीन बार तो 4.3, 4.4 वाला एरिया। लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव अगर आपका तो यहाँ से आप 8 टू 10 यूएसडीटी आने वाले 1 से 2 साल के अंदर इसकी प्राइस देखने को मिल सकती है, पंप एंड डंप जो भी चीज़ें चलती है। शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप इसका प्रीवियस हाई 4 टू 5 यूएसडीटी देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप अगर एंट्री लेते हैं, जो भी चीज़ें आप एंट्री लेना है, एग्जिट होना है, प्रॉफिट अर्न करना है, प्रॉफिट बुक करना है, सारी चीज़ें आप खुद के रिस्क, आपका ओन रिस्क होना चाहिए, ओन रिसर्च होनी चाहिए, प्रॉपर रिसर्च, उसके बाद यहाँ पर इन सारी चीज़ों को करें। मार्केट में आप आए हैं तो खुद की रिस्क के हिसाब से काम करें, प्रॉपर रिसर्च करें। यहाँ पर आप जिस किसी भी चैनल को फॉलो कर रहे हो, मुझे फॉलो कर रहे हो, दूसरे चैनल को फॉलो कर रहे हो, जो भी है, उसके बाद भी आप खुद की रिसर्च करें, कॉइन से रिलेटेड प्रॉपर रिसर्च करें, उसके बाद यहाँ पर एंट्री लें, क्योंकि अमाउंट आपका है, प्रॉफिट एंड लॉस भी आप ही का रहेगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.